Hello and welcome to Sports Fact. तो आज हम एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आए हैं आपके पास। Sourav Ganguly का एक बहुत बड़ा बयान आया है। देखिए, South Africa की टूर करने वाली है Mumbai, uh, India India South Africa tour में जाने वाली है और इस बीच जो बातें आपको पता ही होगा omicron को लेकर, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट omicron South Africa में पाया गया है और इसका बहुत बड़ा कहर मच गया है दुनिया में। तो इस बीच काफी जहां काफी सारे देश अपना टूर साउथ, South Africa में कैंसिल कर दिए हैं, वहीं इंडिया BCCI के प्रेसिडेंट Sourav Ganguly ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है कि इंडिया South Africa की टूर को कैंसिल नहीं कर रही है। और इसके साथ ही उन्होंने Hardik पांड्या पर भी एक बहुत बड़ी अपडेट दी है। अभिषेक, आप प्लीज लोगों को बताइए कि Hardik पांड्या पर Sourav Ganguly ने आखिर क्या कहा।
देखिए, Hardik पांड्या को लेकर लगातार उनके फिटनेस को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे कि Hardik पांड्या फिटनेस उनकी नहीं है और वो गेंदबाजी भी करते हुए नहीं दिखाई दे रहे थे। जिसके बाद Sourav Ganguly ने एक बयान दिया है, उन्होंने कहा है कि Hardik पांड्या के फिटनेस इशू हैं, लेकिन वो जल्द ही मैदान पर दिखाई देंगे और उनको लेकर, उनके फिटनेस इशू को लेकर जितने भी सवाल उठाए जा रहे हैं उस पर उन्होंने इतना कहा कि Hardik पांड्या आने वाले समय के लिए टीम में जगह उनकी पक्की होगी, लेकिन फिलहाल वो अनफिट चल रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए अभिषेक, जैसा कि हम सब जानते हैं कि Hardik पांड्या को लेकर बहुत सारे ट्रोल्स हुए, आ, उनको टीम में शामिल भी नहीं किया गया।
बिल्कुल।
न्यूजीलैंड और इंडिया के आ, टेस्ट सीरीज में और टी ट्वेंटी मैचेस में भी उनको शामिल नहीं किया गया।
और उनके उनके नाम के साथ ऑलराउंडर जो लगा है उसको लेकर भी सवाल खड़े किए गए कि अगर जो Hardik पांड्या गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं तो सिर्फ बल्लेबाजी और फील्डिंग के तौर पे कैसे उनको ऑलराउंडर कहा जाए।
हम्म हम्म
लेकिन इसका भी बचाव Sourav Ganguly ने किया।
हम्म
उन्होंने कहा कि उनके जो सर्जरी के कारण वो फिलहाल फिटनेस इशू है उनके साथ, लेकिन वो टीम के साथ जल्दी जुड़कर और वापसी करेंगे।
बिल्कुल, और अगर बात करें omicron वायरस की तो उसका कहर तो पूरे दुनिया में मच गया है और इस वजह से सारी देशें, काफी सारी देश बहुत सावधानी से कदम रख रही है।
बिल्कुल।
जहां cricket की बात आती है, South Africa में बहुत सारे देशों ने कैंसिल कर दिया अपना टूर, लेकिन इंडिया अभी तक कैंसिल नहीं की है।
स्मृति जी स्मृति, इसे लेकर के Sourav Ganguly ने ये कहा है कि अभी हमारे पास वक्त है, जो टेस्ट के मैच की शुरुआत है वो 17 दिसंबर से होने वाली है।
हाँ हाँ है, बिल्कुल,
इस कारण से अभी हमारे पास पर्याप्त समय है इस चीज पे फैसला लेने का।
हाँ। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि बोर्ड पूरा अटेंशन रखी है, पूरा गौर फरमा रही है इस, हाँ, पूरा नजर बनाए हुए हैं केसेस को पर।
पूरी नजर लग, बनाए हुए हैं केसेस को देख के, और जैसे कि 17 दिसंबर को ये टेस्ट मैच की शुरुआत होनी है तो भारतीय टीम और BCCI के पास भी पूरा वक्त है कि इस पे आने वाले समय में जिस हिसाब से ये चीजें ढलती जाएंगी उस हिसाब से BCCI इस पे फैसला लेगा।
हम्म हम्म हम्म
और आपको बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच जो दूसरा टेस्ट मैच है वो 3 दिसंबर से शुरू होने वाला है।
हम्म
और Sourav Ganguly ने अपने बयान में कहा है कि जब टेस्ट मैच खत्म हो जाएगी तो भारतीय टीम वहीं से दक्षिण Africa के लिए रवाना होगी।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है, omicron वायरस कंट्रोल में आते हैं या फिर इसका कहर, बिल्कुल
या फिर टेस्ट के ऊपर आ, कोई टेस्ट जो मैच है भारत दक्षिण Africa बीच, मैं एक बार फिर से आपको तारीख दोहराना चाहूंगा, 17 दिसंबर।
वो
तो BCCI के अध्यक्ष Sourav Ganguly ने इस बात को इंडिकेट किया है कि अभी हमारे पास पूरा वक्त है उस पर फैसला लेने का।
वक्त है, बिल्कुल 17 दिसंबर तक देखा जाएगा कि COVID सिचुएशंस कैसे चल रहे हैं, COVID new variant situations कैसे चल रहे हैं, उस पर फैसला लिया जाएगा।
क्या फिर एक बार कोरोना का साया, क्या फिर एक बार कोरोना का साया भारतीय cricket के साथ साथ भारी पड़ेगा?
बिल्कुल पर भारी पड़ेगा, बिल्कुल।
क्योंकि ये कोरोना ऐसा चीज है कि लगातार इस पे जो ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि इसे लेकर के अभी आने वाले समय में जो भी फैसला होगा वो लिया जा सकता है।
हम्म हम्म
लेकिन जो टेस्ट मैच की बात करें, क्योंकि हॉट टॉपिक इसलिए बना है कि Africa में केसेस ज्यादा आ रहे हैं, बिल्कुल Africa से शुरू हुआ है और इस वजह से ये जो लगातार ये सवाल उठाए जा रहे थे कि क्या भारत और दक्षिण Africa के बीच जो ये टेस्ट मैच की 17 दिसंबर से शुरुआत होने वाली है वो टेस्ट सीरीज हो पाएगी या उस पर कोई खतरा का बादल मंडरा रहा है।
हम्म Africa से ही शुरू हुआ है अभिषेक, Africa से ही शुरू हुआ है। हम्म हम्म देखिए, खतरे का बादल बादल तो लग रहा है, मंडरा रहा है, क्योंकि COVID ये जो omicron वायरस है इसको लेकर बोला जा रहा है कि ये काफी घातक एक वायरस है, कोरोना वायरस से भी ज्यादा।
बिल्कुल
तो अब देखते हैं कि आगे आखिर BCCI इस पर क्या डिसीजन लेती है, 17 दिसंबर तक क्या सिचुएशंस कंट्रोल में आते हैं या नहीं, इस पर BCCI का फैसला निर्भर होगा कि वो और ये South Africa tour करने देंगे या नहीं।
जी या नहीं।
चलिए, ऐसे कुछ फैक्ट्स के लिए, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। और अगर आपको हमारा वीडियोस पसंद आता हो तो प्लीज हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हम कोई भी वीडियो लेकर और हमारे साथ आप जुड़े रहें, क्योंकि हम हर एक वीडियो में फैक्ट की बात करते हैं और उससे जुड़ी जितने भी फैक्ट्स हैं आपको टाइम पे मिल जाएं, इसलिए आप प्लीज नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें।
बिल्कुल, thank you so much.